दोस्तों, हमारे आज के जो गेस्ट्स हैं, दो राइटर्स, इतने बेहतरीन राइटर्स हैं, इतनी बड़ी बड़ी हिट्स के साथ इनके नाम जुड़े हैं कि इनका डायरेक्टर टर्न होना स्वाभाविक था। कहते हैं ना, स्क्रिप्ट एक फिल्म का बैकबोन होती है, तो why not the script writers becoming the captain of the ship. Friends, please welcome Farhad and Sajid, जिनकी पहली फिल्म बतौर डायरेक्टर्स अब रिलीज होने को है। Welcome to ETC Bollywood Business.
Thank you sir, thank you sir, pleasure.
Pleasure pleasure.
कैसे ये डिसीजन लिया? मुझे तो स्वाभाविक डिसीजन लगता है, लेकिन आप लोगों ने कब तय किया, कैसे ये डिसीजन लिया कि राइटर्स के साथ साथ अब डायरेक्टर्स भी बनना चाहिए?
स्क्रिप्टिंग तो चली रही थी हमारी। एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा आया कि के सुभाष, जो we call him the concept man of the industry, जिन्होंने काफ़ी स्टोरी आइडियाज़ दिए, चेन्नई एक्सप्रेस का भी आइडिया उन्होंने दिया था रोहित को, हमको।
अच्छा।
वो एक आइडिया लेके आए हमारे पास कि आपके एक स्टोरी आइडिया, एक ही लाइन थी उनके पास कि आपके फिल्म का हीरो, उसकी पूरी जायदाद एक कुत्ते के नाम चली जाती है। तो वो जो लाइन थी वो हमें इतना एक्साइट की <laughs> दैट हमने सोचा कि ये चलो इसकी स्क्रिप्टिंग तो करनी है, बट यार लेट्स बी सेल्फिश, हम ये स्क्रिप्ट
हाँ,
बेचेंगे नहीं, बेचेंगे नहीं, बेचेंगे नहीं।
बेचेंगे नहीं, हाँ हम ही बनाएँगे एंड जब भी मौका मिले। So we were in the process of, वो पैशन था तो हम हम लोग तो सीन्स बनाने में लग गए थे, फर्स्ट हाफ भी हो, हो चुका था। एंड यू से टाइमिंग के एक दिन हाउसफुल टू की शूटिंग में uh, akshay kumar ने वैनिटी में हमको बुलाया and he offered us direction.
और वो ऑफर, ऑफर किया भी बड़ा कमाल स्टाइल से, क्योंकि हम लोग हाउसफुल टू में वो, वो कॉन्सेप्ट से निकले थे, ए, वो वाला कॉन्सेप्ट चल रहा था।
हाँ, हाँ।
और cut to we are in the vanity and उन्होंने बिठाया हमको और सडनली टर्न हुआ और कुंडी लगा दी और हमारी तरफ चार्ज करने लगा। तो we were like you know looking at each other के ठीक है शायद कुछ होगा परफॉर्मेंस यहाँ, और immediately sat down and said के I mean he was the first person to put a virus into us के आप क्यों डायरेक्शन नहीं करते हो, आप अगर अच्छा लिखते हो, आप इतना विजुअलाइज कर सकते हो, आप जिस तरह सुनाते हो, आपने तो सुना है किस तरह फरहाद नरेट करता है विथ द बैकग्राउंड डाउन ढूम सब साथ में।
यस, बिल्कुल बिल्कुल।
तो, तो उन्होंने इमीडिएटली वो जैसे फरहाद ने बोला, after that immediately we said no sir, एक स्क्रिप्ट है जो हम तैयार करके आएँगे आपके पास, and you should be the hero of the film.
मतलब कायनात लगी थी आप लोगों को डायरेक्टर टर्न करने में। स्क्रिप्ट आपके पास आ गई थी, प्रोड्यूसर फट से आ गया, तो it was actually
सब टाइम टाइमिंग का
कुछ ऐसा नहीं था, हाँ, बिल्कुल कुछ ऐसा प्लान नहीं था ऐसा करेंगे फिर वहाँ जाएँगे फिर इस तरह करेंगे, बिल्कुल नहीं।
destined to happen. हाँ, कि
I mean this is great, ऊपर से ही showering.
fantastic, this is called things falling into place एकदम।
yes, एब्सोल्युटली।
परफेक्टली।
तो फिर स्क्रिप्ट uh, बनने में कितना समय लग गया?
Script see we we write, हमारा दो तीन महीने में हमारी स्क्रिप्ट हो जाती है। If you know the line कि भाई ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये इंटरवल पॉइंट है और ये एंड पॉइंट है, तो वो दो तीन महीने का पूरा गेम रहता है। एंड uh, जैसे अक्षय को सुना है, अक्षय ने फिर रमेश तौरानी को सुना है, रमेश तौरानी भी टिप्स वाले तो एकदम खुश हो गए कि ये स्क्रिप्ट तो करनी है। और सबसे बेस्ट पार्ट था वो कि एक साल बाद करेंगे फिल्म, क्योंकि अक्षय काफ़ी फिल्में एज you know पूरा करियर उनका ऐसे ही रहा है कि चार पांच फिल्में तो लाइनअप होती ही रहती है।
एग्जैक्टली।
बट क्या पता नहीं कुछ डेट्स का कुछ हुआ उनका आगे की जो फिल्में थी ये वो, और हमारी फर्स्ट फिल्म, एक तो हमारी फर्स्ट फिल्म, हमको तो बड़े प्यार से रेकी में जाना था, ये कर, नहीं वो पूरा प्रीपोन हुआ कि सितंबर अक्टूबर में जाने वाले थे फ्लोर्स पे, तो लास्ट ईयर के जून जुलाई में शुरू हो गई फिल्म.
प्रिपोनो
ओह, तो मतलब खुश होने का बहुत कम टाइम मिला आप लोगों को, काम पे लग गए।
हाँ, लग गए थे फिर काम पे लग गए थे।
And and moreover we have a dog in the film, तो वो जो रेकी जाना, डॉग को ढूंढना, बैंकॉक में पूरी फिल्म शूट हुई है, तो वो जो पूरा जो प्रोसेस था वो ऐसे प्रोसेस हुआ कि कब शुरू हुआ कब खत्म हुआ पता ही नहीं चला।
तो ये कहना गलत नहीं होगा कि कुत्ते की वजह से आप लोग डायरेक्टर्स बने हैं।
हाँ, कुत्ते का काफ़ी।
नहीं, मुझे किसी ने अभी अभी पूछा था कोई पेपर वाले ने कि डिस्क्राइब entertainment इन फाइव वर्ड्स, तो मैं यही बोलता हूँ ये बड़ी कुत्ती फिल्म है, और क्या बोल सकता हूँ।
बट कितना आसान था या कितना मुश्किल था akshay kumar को कन्विंस करना कि एक कुत्ते की फिल्म में आप हीरो हैं?
सर एक बात बोलता हूँ कि akshay kumar की एक चीज़ तारीफ़ भी करनी चाहिए और एक जजमेंट भी बहुत उसका सही रहता है एक बात पे, स्क्रिप्ट पे। I am not saying that he has not done bad films, he has done bad films also, which he knows, that's part of career.
but वो तो सबके करियर में होता है।
But mostly जैसे कि हम लोग ने हाउसफुल टू उनके साथ की, बॉस की थी, तो जब भी उनको ये स्क्रिप्ट सुनाते थे तो उनको समझ में आ जाता था कि स्क्रिप्ट लेवल पे कितनी मजबूत है।
ओके,
तो same thing when we were ready we narrated him and immediately उसको लगा ये सही है, भले कुत्ता है इन द लीड, वह भले ही हिमसेल्फ सेड कि entertainment टाइटल भी कुत्ते के ऊपर ही होना चाहिए। तो वो और वो, वो भी प्रमोशन उस तरह से ही कर रहे हैं कि hero of the film is the dog, then comes Akshay Kumar.
correct Correct.
So he has believed on the script and the script की डिमांड भी वही है कि कुत्ता ही मेन हीरो है, जहाँ पे akshay kumar भी है।
और ये कुत्ता बैंकॉक से क्यों लाना पड़ा?
We were shooting in Bangkok uh, and we had a very big schedule there for about two months. कुत्ते भी हमें वहाँ पे दिखाए गए थे। We saw nearly more than hundred dogs और वहाँ पे बहुत ही इनक्रेडिबल फैसिलिटीज होती है डॉग ट्रेनिंग सेंटर्स जहाँ पे गए थे। We like we were shocked जिस तरह वहाँ पे डॉग्स को ट्रीट किया जाता है, बहुत ही प्यार से। Every dog has nearly three trainers, उनके खाने पीने, एसी रूम्स, ये वो इनक्रेडिबल था। And through that process we found out our hero.
और वियर्ड फैक्ट वो था कि जो पहला कुत्ता देखा वही फाइनल हुआ।
My final.
अच्छा,
हाँ, क्योंकि वही पसंद आया, फिर देखा, काफी देखा, बट वो पहले वाले अटक गया था दिमाग में।
तो तो डॉग में आप क्या चीजें ढूंढ रहे थे?
द स्क्रिप्ट डिमांडेड के एक पॉइंट में एक इमोशन है जहाँ पे हम लोग खेलते हैं डॉग के साथ, द डॉग एंड अक्षय का इमोशन है, तो वो इमोशन के लिए वी कांट हैव अ बदसूरत डॉग, We can't have, we, we have to, it has to be very lovable.
हम्म, सही बात है।
And, and straight away जो जूनियर है, इसका नाम है, कुत्ते का नाम जूनियर है,
तो
हम्म,
तो ये जो जूनियर डॉग था, जो गोल्डन रिट्रीवर है, उसका फेस देखते ही ना we saw some emotion on his face. He had a human face which could emote certain kind of emotion, mm-hmm.
अच्छा, okay.
which was very important in our script and film. तो ये, this is the main reason what Farhad is saying कि वो मेन रीजन था कि क्यों हम लोग ने इसको जीरो डाउन किया।
अ, A very special scene in the film is where the dog and Akshay का बॉन्डिंग होता है।
हाँ हाँ।
तो वो बॉन्डिंग के एंड में अक्षय की एक लाइन है कि आज के बाद अगर किसी ने मुझे कुत्ता बोला तो वो मैं उसे गाली नहीं तारीफ समझूंगा। So that line now as you understand after, यानी इसके पीछे क्या कुत्ते के इमोशंस, कुत्ते के face, close-ups, that thing we have to play.
oh lovely
So that was very important कि कुत्ता बहुत लवेबल हो।
लवेबल होना चाहिए, तो that is the reason we have.
okay और इसलिए हाँ।
हाँ जी,
कॉमेडी आपकी फिल्म में, क्योंकि आपकी फिल्म में जनरली कॉमेडी पर कॉमिक पॉइंट बहुत स्ट्रांग होते हैं आपकी फिल्म में, तो इस फिल्म में कॉमेडी कुत्ता कर रहा है, जूनियर कर रहा है, या या यूं कहिए डॉग कर रहा है या अंडरडॉग कर रहा है akshay kumar?
नहीं नहीं, वेल पुट।
वेल, uh, जैसे आपने वी आर रोहित शेट्टी के राइटर्स हम लोग है, तो आपको पता है हमारे फिल्म में सिचुएशंस ही हंसाती है more than the actors and the characters.
करेक्ट, actor.
तो the situation is so funny, जहाँ पे फिर अक्षय भी कॉमेडी कर रहा है, कुत्ता भी कॉमेडी कर रहा है, but it's mostly the situations which erupt laughter हमारी फिल्म।
और जब आप लोगों ने तय किया कि डायरेक्टर्स बनना है, फिर जब शूटिंग हो रही थी, कहीं ऐसे लगा कि ये कुछ एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है, we should have remained writers?
नहीं सर, पल क्षण बहुत आए ऐसे, बट दैट वाज पॉजिटिवली कि अरे ये बर्डन भी लेना, it's a pleasant burden actually.
Okay. हाँ हाँ।
क्योंकि एज राइटर्स एक दुख की बात यह है कि जब uh, आप कोई बहुत अच्छा सीन आप घर पे बैठे लिखते हो और आप सपने देखते हो कि वो सीन अब जब थिएटर पे आएगा तो कैसा होगा, बट प्रोसेस में कभी कुछ अलग इंटरप्रिटेशन हो जाता है डायरेक्टर का, कुछ अलग सुर में चला जाता है scene, you feel sad for it. यहाँ पे ये अच्छा था कि हम लोग ने जो लिखा अभी हम लोग वही एग्जीक्यूट कर रहे थे, so that was plus point for us. और जैसे कि आपने बोला कि कोई अगर बर्डन तो बहुत है, बिकॉज हम लोग तो हाँ ठीक है ना, चार पांच चीज़ें और होगी एज अ डायरेक्टर, बट वहाँ चार सौ पाँच सौ चीज़ें और आई कि कॉस्ट्यूम भी देखो, इसका टाई भी लेफ्ट में है राइट में है, वो कभी नहीं सोचा था वो करेंगे, but that was a pleasant process.
but मज़ा आया सर। सर एक कमाल चीज़ होती थी सर, छाता आ जाता था सर, धूप हो धूप हो या ना हो छाता आ जाता था। आप थोड़ा मैंने ऐसे अंगड़ाई ली तो दो बोतल पानी आ जाता था, स्पॉट बॉय आसपास होते थे, वो कमाल फीलिंग थी सर।
आपके अटेंडेंट छतरी लेके गए।
तो मुझे तो बहुत मजा आया सर, क्योंकि एज राइटर्स एज राइटर्स में नहीं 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 सर, एज राइटर छाता पूछना पड़ता था, आते थे ए भाई उसमें से मेरे मुझे एक दे दे यार, छाते आते बट ऑटोमेटिकली डायरेक्टर्स के लिए आते सर।
तो बतौर बतौर राइटर्स ऐसा नहीं मिलता।
तो वो तो मैंने मजा लिया sir, I go in that point.
अब जब आपकी पहली फिल्म रिलीज पर है बतौर डायरेक्टर्स ऑफ कोर्स, तो अब क्या आप लोग सिर्फ राइटर डायरेक्टर बनकर ही फिल्में बनाएंगे या अभी भी रोहित शेट्टी जैसे डायरेक्टर्स के लिए भी आप लिखना कंटिन्यू रखेंगे, या you will now only direct your own films?
अभी रोहित शेट्टी कहाँ डायरेक्टर रहा हमारे लिए, फैमिली हो गया।
वो तो चलते ही रहना है, राइटिंग है वो।
बट डेफिनेटली थोड़ा सिलेक्टिव होंगे, थोड़े सिलेक्टिव होंगे, थोड़ा क्वांटिटी ऑफ वर्क थोड़ा कम होगा। क्वांटिटी इसका मतलब ये नहीं क्वालिटी बढ़ जाएगी, क्वालिटी तो पहले भी थी जब क्वांटिटी थी। So that's not the reason. Reason ये है कि हाँ थोड़ा काम में ध्यान ज़्यादा, क्योंकि डायरेक्शन है तो आपने जैसा बोला छत्तीस डिपार्टमेंट है, ये एक डिपार्टमेंट है, बट नहीं राइटिंग करेंगे बिल्कुल।
जब आप लोग राइटर्स थे, डायरेक्टर कोई और होता था, तो आप लोग लिख कर गए, इंस्टेंट रिएक्शन मिल जाता था जब आप लोग जाके डायरेक्टर को नरेट करते थे। यहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं था, राइटर्स भी आप लोग ही, डायरेक्टर्स भी आप लोग ही, तो बाउंसिंग बोर्ड कौन रहता था फिर?
है ना हम लोग दूसरे। <laughs> ये इससे बड़ा बाउंसिंग बोर्ड, इससे बड़ा बाउंसिंग, क्योंकि वो भी प्रोसेस वही था।
हाँ,
हम एक पहले हमेशा एक दूसरे को बाउंस करते और हमेशा हम लोग ने इस तरह ही कामयाबी देखी है कि एक दूसरे को क्रिटिक करके हम लोग आगे गए।
ओके।
राइटिंग में भी जब हम लोग जब जाते, अच्छा सामने वाला बोलता, अच्छा ये तुम्हारा पहला ड्राफ्ट है, वो उनके तरफ से पहला ड्राफ्ट है, हमारे सौ ड्राफ्ट हो चुके हैं, पचास बार इसने रिजेक्ट किया, पचास बार मैंने कुछ इनपुट डाला है, ये किया है, तो वो काफ़ी, the bouncing board has helped us a lot. And even in direction team जब आप नरेट करते हो तो आपकी पूरी एडी की टीम, आपके कैमरामैन, डीओपी, आपके एडिटर, सबको बिठा के when you narrate it's like a play, कि प्ले चल रहा है और आपको वहाँ पे वहीं पे सब रिएक्शंस मिल रहे हैं। सो द सेकंड स्टेप हमारा तो हो गया था, बट वहाँ पे भी हमको रिएक्शंस मिलते थे हमारे टेक्नीशियंस के, हमारे जो बैठे थे।
और एक्टर्स को भी, एक्टर्स को जब नरेट किया जाता है, एक्टर्स भी definitely they if they find anything wrong with the script और something is not punchy, they come up with this thing.
So
तो सही जगह से सब सही रिएक्शंस मिले। ऐसा नहीं कि डायरेक्टर हो गया अभी चुप बैठो यार, कुछ बताने का नहीं, जैसे अपनी इंडस्ट्री की बात है, अच्छा अच्छा बोल दो, वाह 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 क्या बात है, वैसे नहीं। कुछ डियर फ्रेंड्स है और ऑनेस्ट पीपल है जो मुंह पे बोल देते हैं, एंड दैट हेल्प्स ऑल्सो कि भाई ये ठीक नहीं है, तो समझ में आता है okay we must have you know overlooked, तो वो सब सही मिला हमको reaction.
and we have been lucky Akshay के पॉइंट ऑफ व्यू से। akshay kumar जब स्क्रिप्ट सुनता है, so he comes up with suggestions, he comes up with ideas, but the best part is के उनको हमारे पे बहुत ट्रस्ट है, as writers as directors also, इसीलिए हाउसफुल थ्री भी दे रही है।
hmm, हम्म, okay.
<laughs> तो सो uh, जब राइटिंग में भी he used to come up with some ideas के ये कर लो, but the second line is अगर आपको ठीक लगे तो।
ये हमेशा बोलते थे, हमेशा
That's very nice.
सो दैट वाज
Very democratic way
हमेशा।
वेरी, हाँ,
of, uh,
हाँ,
या
working.
और वो उनकी एक कमाल लाइन होती थी, improvisation during the shoot, that's a best line I like about Akshay. एक शॉट कर लिया, सीन हो गया और सडनली बोलेंगे अब मैं और एक देता हूँ मेरी तरफ से। तो हम लोग बोले नहीं, आई वी कॉल हिम सेठ जी। बोले सेठ जी नहीं, ज़रूरत नहीं है, हम लोग को मिल गया। नहीं, ज़्यादा लेके पछताओ। <laughs> So then he used to give his improvisation, तो कुछ ना कुछ मिल जाता था उसमें, फिर एडिट पैटर्न में खेलना पड़ता है वैसा।
कॉमेडी में इम्प्रोवाइजेशन का स्कोप ज़्यादा रहता है हमेशा?
हंड्रेड परसेंट बहुत बहुत ज़्यादा रहता है, बिकॉज सिचुएशंस ऐसे क्रिएट करने पड़ते हैं कॉमेडी में। फॉर एग्जांपल इस फिल्म में uh, akshay kumar और कृष्णा, uh, बोल बच्चन, uh, जो
कृष्णा अभिषेक।
अभिषेक या
कृष्णा अभिषेक, uh, दोनों प्लान करते कि हम इस कुत्ते को मार देंगे तो ये दौलत हमारे नाम होगी। So there are sequences in the film where they try to attempt to kill the dog.
hmm,
Now the खिलाड़ी Kumar trying to kill a dog, but the dog over smart निकलता है उससे। सो वो अभी आप सोचो उसमें इम्प्रोवाइजेशन का कितना बड़ा स्कोप है,
बहुत बड़ा स्कोप है कि
कितना स्कोप है, हाँ, हाँ, हाँ।
या कितना बड़ा स्कोप है।
किस किस हद तक जाते हो आप, you know, and and kid kid oriented, absolutely kids oriented. The soul of the film is the kid. I mean this is a kid zone, it's it's हालांकि रोहित भी, रोहित भी फिल्म्स बनाता है, absolutely family, but kids are very big fan of his films.
सही बात है।
तो हमने काफ़ी सीखा भी है उनसे कि you know this is the kind of cinema people like, you know.
अलग अलग डायरेक्टर्स के लिए आप लोगों ने स्क्रिप्ट्स लिखी है, डायलॉग्स लिखे हैं, स्क्रीन प्लेज लिखे हैं। अ, अगर मैं ये पूछूं कि इस फिल्म के डायरेक्शन में किस डायरेक्टर का प्रभाव सबसे ज़्यादा है, कोई स-, अ, जवाब हो सकता है या it's absolutely your style?
Sir हमारी कोशिश रही है, इनफैक्ट जुर्रत वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं कि हमारी कोशिश है, हमारी जुर्रत है कि हम टेन परसेंट कर ले जो राजू ईरानी सर करते रहते हैं फिल्मों में, बिकॉज उनका जो switch to comedy to emotion, एक तीन पाँच सेकंड लगता है, एक कॉमेडी सीन चल रहा है and suddenly he jumps into emotion, but you never feel the jerk and you feel the smoothness.
Smooth
Master,
या
transition होता है।
master, master, masterpiece. I mean,
वही हमारी कोशिश रही है इस फिल्म में भी कि वैकी कॉमेडी चल रही है बट एक पिंच ऑफ इमोशन अगर आ जाए।
खाली एक छू जाए बस, हम लोग छू जाए तो we'll feel like we have done wonders. क्योंकि ये अटेम्प्ट है कि वैकी कॉमेडी हम लिखते आए और बनाएंगे, ज़रूर बनाएंगे, बट क्या थोड़ी सी स्पेशल चीज़।
ये ज़रूरी है कि एक कॉमेडी में भी अगर एक डैश ऑफ इमोशंस डाल दिया जाए तो फिल्म कुछ और ही बन जाती है?
सर आप ही मुझे बताइए, I feel then it is a complete film. I feel entertainer, there should be all kind of emotions. क्या आप हंस रहे हो, रो भी रहे हो, सीरियस भी देख रहे हो, सोच भी रहे हो, तो you get a complete entertainer. I feel
Sir मैंने काफ़ी रिव्यू वाले का पढ़ा है, सुना है मैंने कि ये फिल्म ऐसी है कि आप अपना ब्रेन्स घर पे छोड़ के आ जाओ। ये लॉजिकली तो पॉसिबल नहीं है कि कोई <laughs> कि कोई अपना ब्रेन छोड़ के आएगा, तो ब्रेन तो लेके ही आएगा। तो आप वैकी कॉमेडी दिखा रहे हो बट अगर थोड़ा रियलिज्म आ जाए, थोड़ा वो, सो ही एक्सेप्ट।
तो ब्रेन का भी इस्तेमाल हो जाता है।
इस्तेमाल भी हो जाता है क्योंकि वो लाने ही वाला है, ब्रेन छोड़ के तो आने वाला नहीं है। So yes, as you said, Rajkumar Hirani is something different in uh, Bollywood films जो उन्होंने बनाए. Waiting for his PK also, it will be a delight to watch it.
And he gave a pat also. Trailer के बाद उन्होंने फ़ोन किया, हमें बहुत
अरे वाह,
Yes, personally.
विश किया, so we were very thrilled. तो हम, हम लोग, हमको लगा तो ओपनिंग तो लग गई।
हाँ हाँ।
<laughs>
और उन्होंने कहा भी कि आपने कुत्ता यूज किया, कुछ तो डिफरेंट किया होगा, तुम लोग बहुत शरारती लोग हो यार, कुछ तो किया होगा। And he said we'll watch the film together, so this means a lot from him.
तो कुत्ते से कॉमेडी भी करवाई है?
Situation
कॉमेडी हुई है, करवाई नहीं है क्योंकि हाँ वही
अच्छा, कॉमेडी हुई है, बट कितना, कितना मुश्किल था कुत्ते से काम लेना?
एक सीक्वेंस है जहाँ पे टेरेस से ग्राउंड फ्लोर तक कुत्ता गाड़ी के, गाड़ी को स्टेयरकेस बना के उतर जाता है।
वन शॉट में,
सो नरेशन में तो हाँ बहुत अच्छा लगता है, बट आपको उसको एग्जीक्यूट कैसे,
बट कुत्ता कैसे उतरेगा? अब वहां से शुरू कर रहे हो, फर्स्ट फ्लोर से नीचे तक ग्राउंड पे कैसे आएगा कुत्ता?
एग्जीक्यूट करने जा।
He did it so well.
आप देखोगे तो वो सीन आप खुद देखोगे कि
अब आप देखोगे तो समझोगे, एंड ग्रेटली वेल ट्रेंड और बहुत अच्छा protection, everything was kept for the dog. Brilliant है, brilliant. I mean that's, I feel we were blessed on that manner.
As directors now music भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है फिल्म का, हर फिल्म का, और हिंदी फिल्म है तो डेफिनेटली, तो वो बहुत नया था आप लोगों के लिए?
Correct. अरे सर मजा आ गया सर। शुरुआत लिरिक्स से हुई थी सर, आपको तो पहले ही मालूम है कि we started our journey as lyricist.
So कान तो बहुत अच्छे थे
तो बहुत अच्छे थे पहले से,
करेक्ट,
और लिरिक्स लिखते थे तो मीटर, साउंड, म्यूजिक, टेम्पो
उसका अंदाजा तो था ही, बिल्कुल,
अंदाजा था।
सब अंदाज़ा था।
हाँ हाँ हाँ,
इनफैक्ट बोल बच्चन का टाइटल सॉन्ग भी हम लोग ने ही लिखा था अभी हाल ही में।
सही बात है, हाँ हाँ,
तो वो तो था ही।
हम्म
एंड ये म्यूज़िक का जो we are very blessed also के टिप्स हमारे साथ जुड़े हुए थे।
सही बात है। म्यूज़िक कंपनी ही प्रोड्यूसर्स है।
एंड रमेश तौरानी, हाँ, and Ramesh Taurani और जो क्रिएटिव प्रोड्यूसर हमारे जयू जो, वो काफ़ी बहुत ही म्यूजिकल माइंडेड है।
Always, always they have given great music.
तो हम लोग सब साथ में बैठ के जब सुनते थे और गाने जब चूज़ करते थे, सो उनका भी काफ़ी बड़ा सपोर्ट रहा है।
बहुत बहुत योगदान है। I feel they have done a great job, they have helped us in music department a lot.
so
कि ज़रा हमको लगता था कि गाना ठीक नहीं, नेक्स्ट लेके आ जाता था।
इनफैक्ट एक गाना है Veera the wedding, I remember वो हमारा जो बैंकॉक का शेड्यूल था वो लास्ट गाना हम लोग ने रखा था और डेट्स ले चुके थे बिकॉज पूरी कास्ट थी हमारी, Prakash Raj, Sonu Sood, Krishna, Johnny Lever, Mithun da, Akshay, tamannaah, सब पूरी
We needed whole cast, the whole cast.
बहुत ही हरी भरी फ़िल्म है ना?
कास्ट।
हरी भरी भरना पड़ा सर, हरी भरी ऐसे।
तो पूरी कास्ट हो गई, बट गाना नहीं हो रहा था, ये गाना मज़ा नहीं आ रहा, ये गाना मज़ा नहीं आ रहा है। एंड जयू जो हमारे क्रिएटिव प्रोड्यूसर है वो,
जय शेवक्रमानी।
करेक्ट।
हाँ करेक्ट, वो गाने जब शूट होने वाला था उसकी एक दिन पहले शाम को सीडी लेके भाग भाग के आया कि ये गाना सुनो।
बैंकॉक हम लोगों से आज सुनोगे कल शूट कैसा, मीन्स किस तरह cancel the song,
एंड वी सेड अरे अभी we were trying to cancel the गाना, कि गाना ही नहीं मिला तो फिर शूट का कोई फायदा नहीं, it's the most important song of the film.
हाँ हाँ।
उन्होंने सुना, सब, सब पागल हो गए, बहुत खुश हो गए।
पागल।
तो you all picturise it
तो
Incredible.
immediately.
या पिक्चर
Immediate Remo, Remo was there with us, the choreographer, and he heard the song. बोले, साजिद भाई, Farhad भाई, सुपर हिट है गाना, तो मिल गया अपने को, आप फिक्र मत करो, रातों रात रेडी कर देंगे।
और हालांकि वो, वो डेमो था, वो डेमो पे हम लोग ने शूट कर लिया, अब जाके प्रोडक्शन में पूरा म्यूजिक और सब सज, सज रहा है गाना।
शूट किया।
एक फ़िल्म को एब्सोल्यूट ब्रीदिंग स्पेस अगर चाहिए तो दो या तीन हफ़्ते आगे पीछे कोई बड़ी फ़िल्म नहीं होनी चाहिए। इत्तेफाक से आपके तुरंत एक हफ़्ते बाद ही आपके फैमिली मेंबर रोहित शेट्टी की ही सिंघम रिटर्न्स आ रही है।
फैमिली मेंबर बहुत अच्छा लग रहा है। <laughs> हाँ
<laughs> तो इससे डर लग रहा है या?
नहीं, साजिद का एक लाइन है, सबको बोलते रहता है कि हमारे दो बच्चे आ रहे हैं, लेकिन एक लाडला है जो आठ को आ रहा है।
लाडला आठ, आठ को आ रहा है और पंद्रह को बच्चा आ रहा है, दोनों से प्यार है, मगर लाडले पे थोड़ा ज्यादा यू नो
हाँ, बड़े, बड़े पे वो जल्दी पैदा होगा तो उससे थोड़ा लगाव ज़्यादा है, but I, I hope it's entertainment में एक डायलॉग है कि कुत्ते का नाम entertainment क्यों है, तो जॉनी लीवर बोलते हैं जब कबूतर का नाम मसक अली हो सकता है तो इनका नाम entertainment क्यों नहीं हो सकता। So same way I answer you कि जब गदर और लगान एक दिन में आके चल सकती है तो फिर क्यों ये दोनों पिक्चर फासला है।
एग्जैक्टली ये तो एक हफ़्ते का फासला है।
फासला है और सब फिल्म चले, फिल्म चले, क्योंकि दोनों बच्चे हमारे ही हैं, तो उसमें भी स्वार्थ है हमारा।
करेक्ट
आ, पहले थोड़ी ये अच्छी चल जाए आठ को और फिर बाद में वो भी चल जाए।
बट काफ़ी अलग किस्म की फ़िल्में हैं। इसमें कॉमेडी पर थ्रस्ट है और
जॉनर
करेक्ट,
वो ड्रामा होगा।
ड्रामा, एब्सोल्युटली ड्रामा है, एब्सोल्युटली, और एक्शन है बहुत।
ऑब्वियसली एक्शन ड्रामा है पूरा, दो अलग जॉनर्स है और एक हफ्ते का गैप है, तो आई थिंक सो
और जैसे आपको भी मालूम होगा कि काफ़ी हॉलीडेज़ है उसके बाद, जो फिफ्टींथ के बाद जो छः चार पाँच दिन का हॉलीडेज़ है,
और हॉलिडे आपके लिए कितनी बेनिफिशियल है ये तो हमने देख ही लिया akshay kumar के हॉलिडे से।
<laughs> ये पंच अपना है, डायलॉग पंच।
<laughs> कुत्ते <laughs> कुत्ता ही क्यों अम, किसी और एनिमल के बारे में भी सोचा या शुरू से कुत्ता ही दिमाग में था?
पता नहीं, वफादार वर्ड किसी और एनिमल के साथ जाता है नहीं जाता, कुत्ते के साथ एकदम एकदम जाता है।
जाते।
और हमारी कहानी वफादारी के ऊपर या तो तो फिर स्ट्रेट अवे डॉग ही आया।
अच्छा, is about
I mean that's the thing.
And आखिरी सवाल, आजकल फिगर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो गए हैं, कितना करती है Weekend में, कितना फर्स्ट डे का फिगर होता है, हॉलिडे का 12 करोड़ से थोड़ा ज़्यादा था, तो इस फिल्म के लिए क्या दिमाग में रख रहे हैं आप लोग? आप ये नहीं कह सकते कि हम तो राइटर्स हैं।
Writer writer से बट राइटर से वही मैं बोला, राइटर से कैलकुलेशन पूछ रहा हूँ।
अब ये क्वेश्चन बतौर डायरेक्टर्स आपको पूछ रहा हूँ।
उम्मीद, इच्छा, ख्वाहिश, हसरत तो वही है कि जितने अच्छे फिगर्स है उतना हमारे लिए अच्छा है। काफ़ी मेहनत की है फिल्म के लिए।
हम्म।
एंड ऑफ द डे जो मेहनत हुई है वो रिजल्ट आने वाला है, तो जो रिजल्ट आएगा सर आंखों पर, जो पब्लिक अगर ऑडियंस अगर लाइक करती है फिल्म को, सो आई थिंक सो वही।
या आई फील हमें हमेशा हम, हम लोग आज यहाँ थे तो ओनली बिकॉज ऑफ पब्लिक, और ये फिल्म भी एब्सोल्युटली पब्लिक के लिए बनाई है, तो अगर उनको प्यार देना है तो देंगे, और अगर नहीं दिया तो वापस प्यार जीतने की कोशिश करेंगे।
नई वाली बात ही नहीं आएगी मेरे ख्याल से, आपको तो डबल डोज प्यार मिलेगा।
चलो आमीन, इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
एक बार एक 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 दिन पेड़ा खाएंगे, एक दिन लड्डू खाएंगे सर।
चलिए, आप Entertainment बांटते हैं वही काफ़ी है, यही आपका काम है, इसी तरह एंटरटेन करते रहे, इसी दुआ के साथ अल्लाह विदा।
Thank you. Before you before you end just you have to bless us again, क्योंकि जब भी आपके पास आए from the writing from Golmaal times आपने ब्लेस किया है, तो ब्लेसिंग के बिना तो हम नहीं जाने वाले।
अरे
आप interview में सिर्फ ब्लेसिंग का दिखा के छोड़ दो तो भी चलेगा, but we need your blessing sir.
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। एक्चुअली आप लोगों के साथ जनता की ब्लेसिंग्स है और हमारी तो बिल्कुल है। Entertainment का ट्रेलर ही मुझे बहुत अच्छा लगा था। सिंघम रिटर्न्स ऑफ कोर्स इतना बड़ा ब्रांड है, इतना बड़ा ब्रांड है कि सिंघम रिटर्न्स को भी बहुत ही बेहतरीन ओपनिंग मिलेगी। दोनों की ओपनिंग धांसू जिसे कहते हैं ना, वो होगी। And today opening is half the battle won, actually three fourths of the battle won.
Right right,
So here's wishing you both the very best.
Thank you very much sir, thank you
Thank you,
thank you Komal ji,
very much sir, it was a
thank you.
thank you.
pleasure.
तो दोस्तों ये थे फरहाद और Sajid. They have turned directors now और बतौर डायरेक्टर्स इनकी पहली फिल्म Entertainment बहुत जल्द रिलीज होने को है। उसके तुरंत बाद एक हफ्ते बाद बतौर राइटर्स इनकी फिल्म आएगी Singham Returns. So we would prod you on to go and watch both the films and जज for yourself and get fully entertained. दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हमारी मुलाकात कल फिर होगी ETC Bollywood Business के एक और मजेदार, एक्साइटिंग, एडुकेटिव एपिसोड में। इन द मीन टाइम आपके कोई सुझाव, कोई सजेशंस हो तो please do write in to us at Bollywood Business at Zee network dot com. And if you have any questions relating to the world of cinema, तो उठाइए अपना मोबाइल फोन, टाइप कीजिए बीबिज, स्पेस छोड़िए, टाइप कीजिए अपना पूरा सवाल, स्पेस छोड़कर अपना नाम टाइप करके भेजिए 57575 पर। You can follow us on Twitter at ETC Bollywood. This is Komal Nahta bidding you goodbye.